Hello friend, so welcome back to my YouTube channel. और इस वीडियो में आज हम बात करेंगे यहाँ पे संगणक या कंप्यूटर की जो भर्ती आई है राजस्थान गवर्नमेंट में, जो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये नोटिफिकेशन है, ये मैंने ओपन किया हुआ है। और ये यहाँ पे तीन नौ दो हज़ार इक्कीस, इसका मतलब कि कल ये यहाँ पे आया था। ये तो ये कंप्यूटर बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में इसको संगणक बोलते हैं। संगणक की भर्ती है, 2021 की भर्ती है। और यहाँ पे इसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, जो कि RSMSSB Rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा निकाली गई है, ठीक है, जो आईए की भर्ती भी यही करता है। सो संगणक क्या होता है, बेसिकली आईए के इक्वल ही है, बिल्कुल आईए के इक्वल ही समझ सकते हैं। सो हम इसके बारे में, इस नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल में बात करेंगे, कब से फॉर्म भर सकते हैं, कब लास्ट डेट है, कितनी फ़ीस है, कितनी वैकेंसी है, क्या फॉर्म भरने का तरीका है, क्या इसका सिलेबस होगा, ठीक है, सब यहाँ पे हम discuss करेंगे। कई लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि सर इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भर सकते हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है इसको, तो ये भी हम यहाँ पे discuss करेंगे, मतलब कि इसके बारे में हम डिटेल्ड यहाँ पे discuss करेंगे। सो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो नोटिफिकेशन है इसको आप जो RSMSSB की साइट है वहाँ पे जाके डाउनलोड भी कर सकते हैं। वैसे मैं टेलीग्राम चैनल पे भी इसको प्रोवाइड करवा दूंगा। टेलीग्राम चैनल की लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। सॉरी, मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। और आप इसको जो RSMSSB की वेबसाइट है वहाँ पे जाके भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। RSMSSB, RSMSSB आप टाइप करेंगे तो हम देख सकते हैं Rajasthan subordinate of ministerial services selection board, तो ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसकी वेबसाइट को हम ओपन करेंगे तो इसको हम ओपन करेंगे तो नीचे यहाँ पे आप देखेंगे न्यूज़ एंड नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन आता है। सो न्यूज़ एंड नोटिफिकेशन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारी जो भी लेटेस्ट न्यूज़ हैं, जो भी नोटिफिकेशंस हैं, वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। सो आप देखेंगे न्यूज़ एंड नोटिफिकेशन में यहाँ पे computer 2021 detailed recruitment advertisement, computer मतलब कि संगणक, संगणक को इंग्लिश में कंप्यूटर ही बोलते हैं और हिंदी में संगणक बोलते हैं, ठीक है। सो ये संगणक की भर्ती है, तो इसको आप क्लिक करेंगे, डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे ये आपको पीडीएफ ओपन हो जाएगी कंप्लीट, और इस पीडीएफ को आप यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद इसको आप डिटेल्ड में पढ़ सकते हैं। वैसे जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मेन मेन चीज़ें हैं, वो मैं आपको बता दूंगा और इसको आप यहाँ से डाउनलोड करके यहाँ पे इसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो ये तो प्रोसेस मैंने आपको बता दिया कैसे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में। सो इसमें हम जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम discuss करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये संगणक की भर्ती है जो यहाँ पे कल तीन सितंबर को आई थी और कंप्यूटर की है। कितने इसमें पद हैं वो आप देख सकते हैं। पद का नाम सबसे पहले देखेंगे, पद का नाम है संगणक और इसको इंग्लिश में बोलते हैं कंप्यूटर भी यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है।
वैकेंसी देख सकते हैं, टोटल पद कितने हैं, 250 है यहाँ पे, जिसमें गैर अनुसूचित 220 और अनुसूचित क्षेत्र के 30 पद हैं। ओके, इसका फॉर्म कैसे भरा जाएगा? बेसिकली इसका फॉर्म है जो ऑनलाइन भरा जाएगा, ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। और फॉर्म भरने का प्रोसेस क्या है, आवेदन की प्रक्रिया, ये आप यहाँ पे जाके पढ़ सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया तो डिटेल्ड में है, इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा अगर आपको फॉर्म कैसे भरना है वो नहीं पता तो। अभी हम यहाँ पे सिंपल इतना देख सकते हैं कि आवेदन कैसे होगा, ऑनलाइन होगा। और ऑनलाइन कैसे होगा, S S O I D आपके पास होनी चाहिए। जैसे भी आप राजस्थान गवर्नमेंट में जो भी हम एप्लीकेशन फिल करते हैं, आपको पता है कि S S O I D पे ही फिल करेंगे। सो इस साइट पे जाना है, Rajasthan S S O dot G O V dot in, इस पर S S O I D आपकी होगी, नहीं है तो उसको बना लें S S O I D और लॉगिन कर लें उससे। और वहाँ पे आप देखेंगे वहाँ पे रिक्रूटमेंट का ऑप्शन आएगा, उस पे जाना है वहाँ पे रिक्रूटमेंट पे, और वहाँ पे जो भी आपको एग्ज़ाम है उसका यहाँ पे मिल जाएगा और उस पर क्लिक करके आप इसको फिल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये डिटेल में अभी यहाँ पे इसको तो डिटेल में नहीं बताऊँ क्योंकि ये एक अलग से सेपरेट प्रोसेस है। तो कैसे फॉर्म भरना है वो अगर आपको नहीं पता तो उस पर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। फ़िलहाल के लिए इतना जाने कि ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा और वो S S O I D के थ्रू होगा, आपके पास S S O I D होनी चाहिए। अब यहाँ पे हम आगे बात करते हैं एग्ज़ाम जो सॉरी इसका जो डेट क्या है, कब से कब तक आप फिल कर सकते हैं, तो वो आगे हम discuss करेंगे, आगे दी हुई है। वैसे मैं आपको बता देता हूँ ये 8 तारीख से स्टार्ट हो रहा है, 8 सितंबर से स्टार्ट होगा और कब तक होगा, सेवन्थ ऑफ अक्टूबर। ठीक है, 8 सितंबर से स्टार्ट होने वाला है और 7 अक्टूबर तक चलेगा। ओके, मतलब कि एक महीने का टाइम आपको है और इस दौरान आप यहाँ पे भर सकते हैं इस एप्लीकेशन को। अब ये हो गया कि कैसे भरना है, ये सब आपको इसमें डिटेल दी हुई है, इसको आप पढ़ सकते हैं और यहाँ पे इस एप्लीकेशन को फिल कर सकते हैं। इसका प्रोसेस मैं आपको अलग से वीडियो बना के बता दूंगा। ठीक है, सो अब आगे चलते हैं हम यहाँ पे इसकी वैकेंसी के बारे में। ठीक है, और फ़ीस के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इसकी फ़ीस है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप खुद से भी पढ़ सकते हैं इसको, मैं आपको इसको प्रोवाइड करवा दूंगा डिटेल में, आप खुद से पढ़ सकते हैं। ओके, सो परीक्षा शुल्क की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग के कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपके कि कितना आपका यहाँ पे चार्ज लगेगा। जैसे सामान्य वर्ग एंड क्रिमिनल श्रेणी के देख सकते हैं यहाँ पे चार सौ पचास रुपये हैं। ठीक है, और राजस्थान नॉन क्रीमिनल पिछड़ा वर्ग या अति पिछड़ा वर्ग के देख सकते हैं यहाँ पे तीन सौ रुपये हैं, तीन सौ पचास। और यहाँ पे अनुसूचित जाति एंड जनजाति के लिए यहाँ पे टू फिफ्टी रुपीज़ हैं। तो ये आप यहाँ पे परीक्षा शुल्क के बारे में देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं इस नोटिफिकेशन को। जो भी आप कैटेगरी में आते हैं उसके हिसाब से यहाँ पे इसका चार्ज आप देख सकते हैं। प्रवेश पत्र हैं जो यहाँ पे आपको पता है कि इसके प्रवेश पत्र हैं जो इसकी इसी वेबसाइट पे यहाँ पे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। लिख रहा है कि बोर्ड द्वारा समस्त अभ्यर्थियों को बोर्ड की वेबसाइट के माध्यम से ही प्रवेश पत्र जारी किए जाएंगे। मतलब इसके जो भी प्रवेश पत्र आएगा वो इसी साइट पे आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं पद हैं जो हमने बोला था कि 250 यहाँ पे वैकेंसीज हैं, तो 250 वैकेंसीज हैं वो किस तरीके से यहाँ पे डिवाइड है, किस तरीके से वो बांटी गई हैं, तो वो आप देख सकते हैं। इसमें हम डिटेल में नहीं बात करेंगे। यहाँ पे कुल 250 पद थे हमने बताया था, तो 250 में 220 तो ये हो जाएंगे गैर अनुसूचित क्षेत्र के, और यहाँ पे 30 पद हैं जो यहाँ पे हो जाएंगे। तो इस तरीके से 220 प्लस 30 250 यहाँ पे पद हैं। अब वो आप देख सकते हैं यहाँ पे अपनी कैटेगरी के हिसाब से कितने क्या पद हैं। जैसे जनरल कैटेगरी की बात करेंगे तो कितने हैं यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से डिवाइड है ये, ओके। और अनुसूचित जाति के देख सकते हैं इस तरीके से डिवाइड है, अनुसूचित जनजाति के देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे ये डिवाइड है। तो ये ज़्यादा काम का नहीं है वैसे, और फिर भी आप देखना चाहते हैं कि आपकी कैटेगरी में कहाँ पे कितना वैकेंसी है तो वो आप देख सकते हैं इस चार्ट के द्वारा, ठीक है। सो अब आगे हम बढ़ते हैं। यहाँ पे हमने देख लिया है कि बेसिकली कैसे ऑनलाइन इसका प्रोसेस है फिल करने का, क्या इसकी फ़ीस है और क्या वैकेंसी हैं जो किस तरीके से यहाँ पे डिवाइड की गई हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे आगे, मैं फिर से बोल रहा हूँ इसको आप खुद से पढ़ सकते हैं पूरे को। मैं जो काम का चीज़ें हैं, जो काम काम की चीज़ें हैं वो आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। सो अब नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पे बेसिकली कि इसको, इसका जो पे मैट्रिक यहाँ पे देख सकते हैं, वेतनमान क्या होने वाला है। बेसिकली ये लेवल 8 में होगा और ये 2800 होता है लेवल 8 में। बेसिकली ये आई ए के इक्वल ही होता है, ठीक है, आई ए के इक्वल ही होता है ये। सो और यहाँ पे लिख रहा है कि जब आपको प्रोबेशन टाइम होता है उसमें आपको पता है सबको कि फ़िक्स एक अमाउंट मिलता है, फ़िक्स जो भी सैलरी मिलती है राजस्थान गवर्नमेंट में प्रोबेशन टाइम पे, तो एक फ़िक्स अमाउंट यहाँ पे मिलेगा आपको। और प्रोबेशन पूरे होने के बाद आपको जो फुल सैलरी है वो यहाँ पे दी जाएगी। सो इसका वेतन हो गया। अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हम यहाँ पे discuss करना है वो है यहाँ पे कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है, वो यहाँ पे देखना है। पात्रता एवं शैक्षणिक योग्यता, मतलब कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है, कौन इसको भर सकता है, वो यहाँ पे इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे ये आपके पास कई ऑप्शन दिए गए हैं कि आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। ये जो दिए गए हैं इनमें से यहाँ पे कुछ पॉइंट दिए गए हैं, जैसे पॉइंट वन टू, तो इनमें से कोई भी एक आपके पास है तो आप यहाँ पे इसको भर सकते हैं। इसको आप डिटेल में पढ़ लें, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप फॉर्म भर रहे हैं ना पता चले आप एलिजिबल नहीं है तो कोई उसका मतलब नहीं है। तो ये आप अच्छे से पढ़ लें, इससे आपको पता चल जाएगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं। मैं एक बार बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से गणित या सांख्यिकी, ठीक है, मैथ या इकोनॉमिक्स या अर्थशास्त्र, कोई भी एक मैथ या इकोनॉमिक्स या अर्थशास्त्र में से कम से कम किसी एक विषय में, कम से कम, ज़्यादा है तो कोई बात नहीं है, कम से कम किसी एक विषय के साथ स्नातक की उपाधि आपके पास होनी चाहिए। या या तो या हो, फिर या करके लिखे हैं, देख सकते हैं कोई भी एक हो इनमें से, या भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता द्वारा पार्ट वन एबीसी का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, या इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग के द्वारा भारत सरकार के नियंत्रण नियंत्रणाधीन D O E A C C द्वारा संचालित, ठीक है, इस डिपार्टमेंट के द्वारा संचालित ओ या इससे ऊपर के लेवल का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, या फिर N I E L I T New Delhi द्वारा कंप्यूटर संकल्पना का प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम, ये प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। मतलब कोई इनमें से एक होना चाहिए, या तो आपके पास ये हो या फिर आपके पास ये हो, तथा तथा यहाँ देख सकते हैं, या तो आपके पास ये हो या ये हो, इनमें से कोई भी एक हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और या फिर आपके पास व्यावसायिक प्रशिक्षण स्कीम राजस्थान परिषद के अधीन कम, आयोजित कंप्यूटर ऑपरेटर, प्रोग्रामिंग सहायक या डेटा प्रिपरेशन और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, या फिर आपके पास भारत में विधि स्थापित किसी विश्वविद्यालय सरकार द्वारा कंप्यूटर कंप्यूटर विज्ञान या कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपके पास डिग्री डिप्लोमा का प्रमाण पत्र होना चाहिए, या फिर यहाँ पे आप इसको पूरा पढ़ सकते हैं, देश में किसी मान्यता प्राप्त माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से एक विषय के रूप में कंप्यूटर विज्ञान या कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ सीनियर सेकेंडरी प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, या फिर आपके साथ राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी पॉलिटेक्निक संस्था से कंप्यूटर विज्ञान और अभियांत्रिकी में डिप्लोमा होना चाहिए, और या फिर महावीर विद्या वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय द्वारा राजस्थान नॉन कॉरपोरेशन लिमिटेड के नियंत्रण संचालित राजस्थान द्वारा सूचना प्रौद्योगिकी में पाठ्यक्रम प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। तो ये भी चीज़ें हैं, इनको आप पढ़ सकते हैं, इनमें से आप जो फुलफिल करोगे तो उसके हिसाब से आप यहाँ पे भर सकते हैं। एक मुझे मैसेज करके कोई पूछ रहे थे कि क्या इलेक्ट्रॉनिक्स वाले फिल कर सकते हैं यहाँ पे, तो इलेक्ट्रॉनिक्स जिन्होंने बीटेक किया हुआ है वो मेरे हिसाब से इसको फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी इलेक्ट्रॉनिक्स में, या जिसने कंप्यूटर साइंस में बीटेक वगैरह किया है तो वो आसानी से इसको फिल कर सकते हैं। और इनको आप अच्छे से यहाँ पे पढ़ लें, कोई भी प्रॉब्लम आपके पास अगर हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं, इसमें कंफ्यूज ना हो। ये देख, इसमें दो पॉइंट दे रखे हैं, पहला पॉइंट तो ये है, मतलब या तो या हो या ये हो, या फिर इनमें से कोई एक हो, तो जो भी इनमें से आप फुलफिल करेंगे तो आप इसको भर सकते हैं। इसको आप अच्छे से देख लें, कोई भी डाउट हो तो आप एक बार कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आप एलिजिबल हो तभी यहाँ पे भरें, बेव मतलब में आप उसको फॉर्म फिल करने से कोई मतलब नहीं है।
तो ये हो चुका है यहाँ पे। और बाकी इसकी एज आप देख सकते हैं, एज का क्या है यहाँ पे, एज में दे रखा है कि आवेदक 1 जनवरी 2022 को 18 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो, मतलब कि 1 जनवरी 2018 को 18 साल का हो चुका हो और 40 वर्ष का नहीं, 40 वर्ष का नहीं हुआ हो, मतलब 18 से 40 के बीच में जो भी है वो इसको फुल फिल करता है, वो इस एग्ज़ाम को भर सकता है। 1 जनवरी 2022 को वो 18 साल का हो चुका हो लेकिन 40 साल का नहीं हो, मतलब 40 से कम हो, 18 से ज़्यादा हो, तो वो इसको फुलफिल कर, वो उसको फिल कर सकता है। और यहाँ पे इसमें कैटेगरी के हिसाब से आपको छूट भी दी जाएगी, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किसको कितनी छूट दी जाएगी। जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति में 5 वर्ष की छूट दी जाएगी। तो ये आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं इसको, और जो भी आपकी कैटेगरी है उसके हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एज में कितने रिलैक्सेशन हैं। तो नॉर्मल है जो 18 से 40 की इसकी एज है उसको आप यहाँ पे भर सकते हैं। सो, अब यहाँ पे हम बात करते हैं आगे परीक्षा, यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा शुल्क जमा करवाने तथा ऑनलाइन आवेदन भरने की तिथि। मैं बता रहा था कि एप्लीकेशन कब से भर सकते हैं, उसकी डेट यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 8/9/2021 से लेके और यहाँ पे 7/10/2021 को 12 बजे तक, रात 12 बजे तक आप यहाँ पे इसको फॉर्म को फिल कर सकते हैं। परीक्षा का जो शुल्क है वो भी यहाँ पे आप जमा करवा सकते हैं, मतलब कि ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाना चाहिए 7/10 तक, 7 अक्टूबर रात को 12 बजे तक। परीक्षा का माह एवं दिनांक इन्होंने बता रखा है, एक एक्सपेक्टेड टाइम बता रखा है कि परीक्षा कब हो सकती है। संगणक के पदों की भर्ती परीक्षा बोर्ड द्वारा संभावित माह है दिसंबर 2021, मतलब कि पास सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर 3-4 महीने हैं। तो ये इन्होंने एक्सपेक्टेड टाइम बताया कि आपको दिसंबर माह में एग्ज़ाम हो जाएगी। अब वो होती या नहीं होती है उसका हम कुछ अभी नहीं कह सकते, बट आपको जो टाइम दिया गया है वो दिसंबर माह दिया गया है। तो बाकी चीज़ें यहाँ पे आप खुद से पढ़ सकते हैं, जो भी इसमें आपको लगता है कि आपको डाउट है तो वो आप यहाँ पे आराम से पढ़ सकते हैं। और एप्लीकेशन कैसे करें, आवेदन कैसे करें, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसको आप डिटेल में पढ़ लें कैसे आवेदन करें, इसने पूरा यहाँ पे लिख के दिया हुआ है आपको कि किस तरीके से आप एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं <clears throat> S S O I D के द्वारा। पूरा यहाँ पे प्रोसेस दिया गया है, इसको आप पढ़ेंगे तो आसानी से आपको समझ आ जाएगा। फोटोग्राफ और जो भी आईडी फ़ोटोग्राफ आपको अपलोड करना है इसके बारे में सब दिया गया है कि फ़ोटोग्राफ कैसा होना चाहिए, उसकी क्या साइज़ होनी चाहिए। आप देख देख सकते हैं फ़ोटो यहाँ पे जेपीजी में होना चाहिए, ये साइज़ में होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आपको दी गई है। फ़ाइल का आकार 50 से 100 के बी का होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं और आसानी से आराम से अपलोड कर सकते हैं इन चीज़ों को। कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप कभी भी मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। और मेरे हिसाब से काम की चीज़ें यहाँ पे अब है नहीं, सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली हैं और ये यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो ये था हमारे पास जो भी राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा कंप्यूटर की या कह सकते हैं संगणक की वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई थी, तो वो उसके बारे में हमने यहाँ पे डिटेल में discuss किया है। और डिटेल में तो क्या बोलेंगे कि हमने जो भी ज़रूरी चीज़ें हमारे लिए वो हमने मैंने आपको बताई हैं, बाकी आप खुद से इसको पढ़ सकते हैं। ये नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं साइट से, विभाग की साइट से मैंने बताया था कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और इसको मैं telegram चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगा, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दी गई है, उसको आप यहाँ पे वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लें, यहाँ पे उसको डाउनलोड कर सकते हैं, इस नोटिफिकेशन को डिटेल में पढ़ सकते हैं। और जो भी इसमें इंटरेस्टेड है, जो चाहता है कि उसके लिए सूटेबल है ये एग्ज़ाम, तो इसको आप दे सकते हैं। अच्छी जॉब है, ठीक ठाक जॉब है, आईए के इक्वल जॉब है, आईए के इक्वल जॉब है सेम, बस आईए का काम थोड़ा टेक्निकल होता है, इसका काम थोड़ा नॉन टेक्निकल होता है, ऐसे कह सकते हैं। नॉन टेक्निकल भी नहीं कहेंगे, काम कंप्यूटर का ही होता है, नाम ही कंप्यूटर है तो कंप्यूटर का ही काम होगा इसमें। सो, बस ये सांख्यिकी डिपार्टमेंट में है, ये समझ सकते हैं आप। ओके, बस इस वीडियो में इतना ही discuss करेंगे। That's it for today, thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye and take care.